crossover नेटवर्क क्या है, उसका काम क्या होता है और उसकी ज़रूरत क्यों होती है, आइए देखते हैं। crossover नेटवर्क एक ऐसा सर्किट है जो ऑडियो सिग्नल को फ्रीक्वेंसी के हिसाब से अलग करता है। लो फ्रीक्वेंसी, high frequency को अलग करके उनका एक अलग से आउटपुट देता है। जाहिर है crossover नेटवर्क हाई पास और लो पास फिल्टर से बनता है। High pass filter high frequencies को फिल्टर करते हैं और लो पास लो फ्रीक्वेंसीज को। लेकिन crossover की ज़रूरत क्यों पड़ती है, ये समझने के लिए पहले समझना होगा स्पीकर्स के बारे में। आपने देखा होगा बहुत से स्पीकर्स में एक बड़ा लो फ्रीक्वेंसी ड्राइवर होता है और एक छोटा high frequency ड्राइवर होता है। पर क्यों? क्या हम हमारा ऑडियो सिग्नल एक ही स्पीकर को नहीं दे सकते? क्या वो सही काम नहीं करेगा? जब हम एक छोटे स्पीकर की बात करें तो ये मुमकिन है। छोटे ब्लूटूथ और कंप्यूटर स्पीकर्स के अंदर एक ही स्पीकर होता है, पर बड़े स्पीकर्स में ये नहीं किया जा सकता। जैसे कि आप जानते होंगे, हम 20 हर्ट्ज से लेके 20 किलो हर्ट्ज तक की ऑडियो फ्रीक्वेंसी सुन सकते हैं। स्पीकर्स का काम है इन सारी फ्रीक्वेंसीज को ठीक तरीके से रिप्रोड्यूस करना, यानी कि सुनाना। गौर कीजिए, 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज ये कोई छोटी रेंज नहीं है। इतनी बड़ी रेंज को एक स्पीकर ठीक से रिप्रोड्यूस नहीं कर सकता। एक उदाहरण देखते हैं। मुझे कुछ सामान एक जगह से दूसरी जगह ले जाना है। सामान का वज़न है 20 किलो। इसे मैं मेरी कार में आसानी से ले जा सकता हूँ। अब अगर मुझे 2000 किलो वज़न का सामान ले जाना हो तो मेरी कार काफ़ी नहीं होगी, मुझे एक छोटे टेम्पो की ज़रूरत पड़ेगी। और अगर 20,000 किलो वज़न का सामान हो तो एक बड़ा सा ट्रक। जैसा सामान वैसा साधन। इसी तरह लो फ्रीक्वेंसी ऑडियो सिग्नल काफ़ी हैवी होता है। इसे ठीक से रिप्रोड्यूस करने के लिए स्पीकर को काफ़ी सारी हवा मूव करनी होती है। इस काम के लिए बड़े वूफर्स सबसे सही है। और high frequency सिग्नल बहुत कम एनर्जी लेता है पर बहुत तेज़ी से बदलता है। ऐसे सिग्नल के लिए छोटा एच एफ ड्राइवर सबसे सही होगा। इसी कारण पैसिव स्पीकर्स के अंदर crossover नेटवर्क बिठाया जाता है जो इन सिग्नल्स को अलग करके वूफर्स और ट्वीटर्स को देता है। crossover के कई प्रकार होते हैं, two way, three way, four way वगैरह। crossover अपने नंबर के हिसाब से ऑडियो फ्रीक्वेंसी की रेंज को अलग हिस्सों में बांटते हैं। टू वे crossover हमें दो आउटपुट देता है, लो और high frequency, जबकि थ्री वे crossover हमें तीन आउटपुट देता है, लो, मिड और high frequency. क्रॉसओवर्स इस्तेमाल के हिसाब से दो प्रकार के होते हैं।
पैसिव स्पीकर्स में स्पीकर ड्राइवर्स के पहले जो लगते हैं वो होते हैं पैसिव क्रॉसओवर्स। ये बड़े-बड़े कॉइल्स, रेजिस्टर्स और कैपेसिटर से बनते हैं। और एक्टिव स्पीकर्स में एम्पलीफायर के पहले जो लगता है वो होता है एक्टिव crossover. ये एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है जो फिल्टरिंग का काम लाइन लेवल पे करता है। दोस्तों, एक स्पीकर के बढ़िया आउटपुट में उसके crossover का बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और ऐसे अलग-अलग ऑडियो कॉन्सेप्ट्स की जानकारी अगर आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आपके सुझाव ज़रूर लिखिए।